गिलहरियों के गाउं के नागरीकों हिम्मत की बात करते हो तुम्हें लगता है तुम्में हिम्मत है अपनी पहचान बताओ कोई फर्क नहीं पड़ता राजकुमार को पकड़ लो गिलहरियों का राजकुमार मीका यह बढ़ियो था यह सब क्या हो रहा है अपनी पहचान बताओ वक्त आने पर पता चल जाएगा अब्रा का डाब्रा यह क्या है क्या हो रहा है यह बंद करो यह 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 नहीं हो सकता तु तुम्ने मेरे तुम्ने मेरे लोगों के साथ क्या किया लगता है यह मेठकों का गाउ है मासूमों पर हमला करने के लिए मैं तुम्हे माफ नहीं करूंगा हमें बात में इसकी जरुरत पड़ीगी इसे पकड़ कर बंद कर दो हुँ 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 हुँ因為 इसके लिए सुएान उट जायो उट जायो सुएान उट जायो ब χो प проблем सुए बन करो और किती तेर सोईगे रेतु तुम्हें स्कूल जाना है क्या तायम हुआ है वहां देर हो गई है बगबार मुझे जल्दी तयार होना है अब उन्हें स्कूल हो गई है अब मुझे देर हो गई इसके बाद तुम रोज इतना कैसे सो सकी हो यार और हमेशा देर से जाती हो समान कहा है मेरा फोन काहा है इसे ऐसा है किरती हो मत बार हर गद्आयल हो मै अब मन नग अब सुननी चाहि свет और हम ये संदे की दिन कहा जा रही है संदे क्या आज संदे है हाँ सोसु हाँ हॉ पेकी अब उनको भी नहीं पता था आज संड है सच में तुम्हें बता नहीं था तुम्हें यही कहना है कसम से धर्ती पर बोज है सुझेन बुलाव आया है चलना होगा किलहरियों का गाउं मुसीबत में है गाउं के जब से बड़े योद्धा और रक्षक राजकुमार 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 राजकुम्हें इस अपरण के पीछे किसका हाथ हो सकता है सर्व डायन शीला शीला ने गिलहरियों के गाउं पर कबजा कर लिया है और सारे नागरिकों को मेंढग बना दिया है क्या डायन बिल्कुल सही सर्व डायन के जादू में बहुत शक्ती है और उसका कोई अंत नहीं है तुम लोगों को बहुत सामधान रहना होगा टेंशन नी लेने का सर्व इसी भी जादू की शक्ती अब उनको नहीं रोक सकती शाबाश जाओ और राजकुमार मीका को बचाओ सर यस सर मिनी फोस तयार हो तयार हाँ हाँ यह हाँ यह हाँ राजकुमार मीका कहा है बहाँ तुम तुम लोग कौन हो अप उन लोग मेनी फोर्स है राजकुमार अप उन लोग आपको छड़ाने आए है पिंजरे पर जरूर कोई डिवाइस लगे लाए राजकुमार मीका जाहिए यहां से मैं तुम लोगों के साथ लड़ूँगा नहीं राजकुमार यह सब अपुन लोग समाल लेंगे आप जल्दी कीजिए समझ गया तो फिर मेनी फोर्स तो अपना ध्यान रखना तुम्हें लगता है तुम राजकुमार मीका को बचाने आए हो फेवर कूफों तुम्हें लगता है इस तरह की चाल हमें रोक सकती है ऐसा है क्या इन कीडे मकारो को खत्म कर दो तुम्हें लोग मेरा कुछ नहीं डिगाड सकते अब उनलग फोर्स वेपन के साथ डायन का मुकाबला करेंगे अब तुम्हारी बारी है डायन तुम लोग मेरा कुछ नहीं डिगाड सकते अब उनलग फोर्स वेपन के साथ डायन का मुकाबला करेंगे ठीक है फोर्स वेपन तयार फोर्स बोब तयार फोर्स बोब तयार अब्राकादब्रा ये लोग ये क्या है ये क्या है ये जागू है जिरा शरीद गर नहीं डहा हम ये फिर नहीं भाद अगा ये लोगा जहम दल बेवकूफ आब्राकादाब्रा ये आब्राब्राब्राव हम्हा। कितने प्यारे हुँ तुम! यह क्या हुआ? हमारा ट्रांस्फोर्मिशन खत्म हो गया! क्या यह किस दायन की शक्ति है? अब अब क्या करें? अब मैं तुम्हें अपने जादू की शक्ति दिखाती हूँ! ज्यान प्रे! पागो भिडूलो! अब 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 लोग क्या करें? अब अब लोग क्या करें? ऐसे मुकावला नहीं कर पाएंगे! अभी के लिए पीछाटना पढ़ेंगा! ठीक है! वही रुक जाओ तुम बेवकूफों! लेरा! रुक जाओ! रुक जाओ! नहीं! राजकुमार! राजकुमार मीका! तुम ठीक हो लीना! शुक्रिया राजकुमार! तुम्हारी इतनी हिम्मत! अब इसका मज़ा चखो! जान से! अब यहां से निकलना चाहिए! मुझे खबर मिलिया कि तुमने राजकुमार मीका को बचा लिया! जी सर! पर वो नागिनापूल को खाई गई थी! उसने अप उन लोग के ट्रास्फोर्मेशन्स की वाट लगा दी ऐसी बात है तो फिर एक ही तरीका है वो क्या है सर्फ डाइन शीला को गिलहरियों के गाउं से शिकायते हैं जिस योद्धा ने बहुत पहले उसे खैद किया था वो कोई और नहीं राजकुमार मीका के दादा जी थे दादा जी ने? क्या दादा जी ने उसे गैद किया था? बिल्कुल सही जो तलवार उन्होंने तब इस्तिमाल की थी वो इश्वर्य सुरक्षा की तलवार है और गाउं में अभी भी मौजूद है ये तलवार जो एक कुफा के अंदर शुपाई गई है उसी से इस डायन को हराया जा सकता है बिल्कुल वो तलवार तुम लोगों पर किये जादू का असर खत्म कर देगी और तुम लोग फिर से ट्रांस्फोर्म कर पाऊगी गाउं की गिलहर या भी फिर से पहले जैसी ही हो जाएंगी लेकिन याद रहे उस इश्वर ये सुरक्षा की तलवार को कोई हिम्मत वाला ही इस्तिमाल कर सकता है जी सर समझ गए कमांडर जल्दी करने का राजकुमर मीका ठीक है बदेँ गए में तल्ट रहे झाले खाउंगी बदेँ रहे वे जाएंगी खच तुक हुआ सबरों ऑदो mega? हुआ अ, हुआ शुक्रिया, राजकुमार राजकुमार में काम मदद करिये तुम रोग खबराओं मत मा तुम्हारी मदद करूँ मा आपने हमें बचा लिया आपको थेंक यू राजकुमार मिल गई यही तो वो दल्वार है जिसके कमांडर बात कर रहे ले थे यह जमीन के अंदर धासी हुई है यह हिल भी नहीं रही है मैं क्या करूँ? कमांडर जे नहीं कहा था इसे वो ही इस्तेमाल कर सकता है जिसमें सच्ची हिम्मत होगी मतलब मुझ में सच्ची हिम्मत नहीं है अगर डायन को मैं नहीं रोख सकता तो मैं राजकुमार कहलाने के लाइक नहीं हूँ मुझे मर जाना चाहिए यह सच नहीं है आप यह कर सकते हैं राजकुमार मुझे माफ कर देना आप नहीं हमें अब तक सच्ची हिम्मत दिखाई है राजकुमार मुझे आपकी हिम्मत पर भरोसा है राजकुमार लेना पिल्कुल राजकुमार, हार नहीं मानने का आप कर सकते हैं राजकुमार जल्दी तलवार उठाए राजकुमार बहुत महाशुक्रिया अब मैं अब मैं ये कर सकता हूँ इश्वर ये सुरक्षा की तलवार मेरा साथो मुझे तुम्हारी जरूरत है असाथ हना की बहूँ हा जरूरत है हा? हार राजक्रा रााजकरा रा बाति है हार राति है अपनी पर्दी से वापस आएगो तो तो तुम इस तलवार को भुली नहीं टायन तुम्हें लगता है मैं एक की तलवार से दो बात हाजाएगी यह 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 अपुलक भिरसे ट्रांस्फॉर्म हो सकते है लगता है मुझे बीच में आना ही पड़ेगा मैं तुम्हें इतनी आजगारी से जाने तुम ही लूँगा सर्टाइन, मैं तुम्हें अंधिरों की शक्ति रहता हूँ वर्षकॉबेधा हो अंधिरों की निए पसकाओ बुछाने का में वकता हाँ पॉर्सकाँ आयाद आयाद वो अपना जादू इस्तिमाल करें से पहले आप उनलों को हमला करना पड़ेगा दायन तो बहुत ताकतवर है हमें अपनी पूरी ताकत लगानी होगी नई तो हम हार जाएंगे उसकी पूच में खासकर बहुत शक्तिया है ठीक है, सबसे पहले सब दूर रहकर हमला करो भिड़ो लोग, हमला करने का यह क्या हुआ हम इस तरह हार नहीं सकते पोर्स बीम हमला तायन यहां नहीं है क्या, कहां गई वो दिकी, पोर्स बोर्स इस तरह के दबाब को नहीं छेल सकते क्या उसे हराने का कोई तरीका है हम उससे बच सकते हैं अगर फोर्स बोर्स अपनी पूरी ताकत से गर्मी फेगे तो यह खतरमाग भी हो सकता है और इससे हमारी साली उर्जा खत्म हो जाएगी और कोई तरीका नहीं है भिड़ो अपना पावर आउट्पुट तेज कर दो ठीक है पर यही सही हो गया पढ़िया अब फोर्स वेपन से हमला गड़ने का फोर्स बोर्ट वेपन तयार हो तयार हुरिकन सोग वे इस महीं गड़ दौर्फ लगश का हंड़ द्रॉस को यह हमला कर मेका यहलो हुरिकन सोग मेनी फोर्स के लोगों आपने हमें बचाया है हम यह एहसान बिल्कुल नहीं भूलेंगे कुश आपर सबुले हम हम